तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले कोश्चन को देखो कि इसमें क्या कहा जा रहा है देखो मैं अच्छे से एक्स्प्लेइन करता हूँ ठीक ना बच्चों को इसमें डाउट आता है कि एक आरसी सर्किट है मतलब एक अपने पास रेजिस्टेंस है और वहां से एक कैपसीट में इसके बगल में कनेक्टेड है अब आवियसली कैपसीटर यहां से आइडियल में मानूंगा और यहां पर मैं एक एसी का सोर्स लगा दिया कुछ ऐसे सर्किट कम्प्लीट कर दिया ऐसे किसी भी इंस्टेंट करेंट आई प्लो हो रही है रजिस्टेंस आ रहा है कैपसीटर और यहां से कुछ पार माइिका से फील कर देता हूं तो उसके राज जो बोल्टेज हो वह बी इस तो बीया और बीबी में रिलेशन हमें निकालना है तो सबसे पहले जो किसी भी इनस्टेंट अगर करेंट देखोंगे तो बोल्टेज अपान रजिस्टेंस EMF ओवर यहां से, देखो EMF यहां लगा दिये, EMF is equal to E naught sin omega t, ठीक ना, बात आरा है समझ में, तो EMF is equal to E naught sin omega t लगा दिये, तो यहां से तुम देखोगे EMF यहां से, R square प्लस यहां से XC का whole square under root, XC को मैं लिख सकता हूं यहां से, EMF ओवर यहां से, R square प्लस XC is equal to 1 upon यहां से, omega C का whole square, ऐसा कुछ, तो जब माई का, इसके अंदर जो माई का लगा दोगे, यहां से resistance, यह इंड़क्टर नहीं है बच्चों, यह resistance है, तो यहां से resistance है, जब इसमें माई का लगा दोगे, तो इसकी capacity जो है, इसके cross पहले voltage भी यह था, अब इसके cross voltage भी भी हो गया, ठीक ना, तो यहां से जब तुम माई का लगा दोगे, तो होगा, क्या माई का लगाने से, इसकी capacity C-S हो गई, ठीक ना, क्योंकि जैसे ही dialectic insert करोगे, capacity इसकी increase हो जाएगी, तो जैसे ही capacity इसकी increase हो गई, तो capacity increase होने से, यह वाली जो चीज़ है, XC increase हो जाएगी, XC यहां से, XC is equal to 1 upon, omega C, अगर capacity increase होता है, तो XC, net resistance offered by the inducted, decrease हो जाएगा, अगर resistance decrease हो जाएगा, तो overall यह वाला जो factor है, वो decrease हो जाएगा, अगर यह decrease हो जाएगा, Z decrease हो जाएगा, तो यहां से Z decrease हो गया, Z decrease हो गया, तो current की value बढ़ जाएगी, जैसे ही current की value बढ़ेगी, तो यहां से इसके across जो resistance है, अगर इसमें current की value बढ़ जाती है, current increase हो जाती है, तो इसके across voltage increase हो जाएगा, voltage increase across the resistance, तो कैपसीटर के एक रॉस जो बोल्टेज है भी भी वो डिक्रीज हो जाएगी समझें लॉजिकली कियोंकि जो यह था इस उकल टो ए नोट साइन ओमेगा टी तो ए आरेमस की यह वाली जो वैल्लू है वो तो क्या है यह फिक्स्ट तो अगर यह वैल्लू फिक्स्ट है तो करने का अब देको मैतमेटिकली पी स्पूशन जो आ है अब देको मैतमेटिकली इस नहीं해 है और यह सब आधा है यह कर्म कामात्यमेटिकली इसको किर देंकेर देता हूं थिक्स्ट एक तो लॉजिकल एक्स्प्लेट कर दिये फिजिक्स से, second method है कि current at any instant, जो EMF है, अपान यहां से z, ठीक न, तो EMF अगर z की value यहां से देखोगे, तो R square प्लस यहां से XC का whole square, अंडरूट, तो EMF यहां से net और R square, प्लस XC is equal to 1 upon omega 2 pie frequency, और C का whole square, और यह सब यहां से अंडर रूट तो यहां से तुम देखोगे जो EMF ओबर और यहां से solve करोगे तो 2 pi frequency और C ऊपर चला गया क्योंकि यह square चड़ा था root था और इधर बचेगा 4 pi square frequency square c square r square plus 1 अंडर रूट यह सारे factor बच जाएंगे तो this is the यहां से current at any instant this is the value of current equation number first at any instant अगर किसी भी instant बच्चो current इतना है तो अगर मैं voltage at any instant voltage across the voltage across capacitor voltage across the C capacitor जो है VC is equal to instant current और multiplied by resistance offered by the voltage तो यहां से current की value जो उपर वाला यह वाला जो equation है इसमें यहां रख दोगे तो यहां से EMF और यहां से 2 pi frequency और C और यहां से 4 pi का square f का square c का square r का square plus 1 अंडर रूट और यहां से मैं x c is equal to 1 upon omega c 2 pi frequency और C तो यह पूरा factor cancel हो गया तो voltage across the capacitor यहां से EMF अंडर रूट यहां से enjoy करो और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करो जब माई का डालोगे तो C की value यहां से बढ़ जाएगी जैसे C की value बढ़ जाएगी voltage across the capacitor जो है वो decrease हो जाएगा that is VB is less than BA that is D option is the correct thank you अपना बहुत ख्याल रखो दोस्तों के साथ मेरा solution जरूर शेयर करो if you support कर रहे हो तो